Hello friends, welcome back to my YouTube channel. देखिए, आज मैं आपके लिए ये वाला दो कलर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये डिज़ाइन देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड। आप चाहें तो इसे किसी भी प्रोजेक्ट में अपने इस्तेमाल कर सकते हैं। ये डिज़ाइन बेबी स्वेटर में बहुत ही अच्छा लगने वाला है। इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमें फंदों की कोई काउंटिंग की ज़रूरत नहीं है, आप कितने भी फंदे डाल के इसमें बना सकते हैं। देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले आप बॉर्डर बना के अपना तैयार कर लें। उसके बाद आप प्लेन सिलाइयाँ बनाएं, यानी सीधी और उल्टी। चार सिलाई प्लेन बनाने के बाद आप इस डिज़ाइन को डालें। देखिए, मैंने यहाँ पर प्लेन सिलाइयाँ पहले बना ली हैं। अब मैं आपको बताती हूँ डिज़ाइन किस तरह से मैंने डाला है। देखिए, दूसरा कलर जोड़ लेंगे और यहाँ पर ये पहले मैंने दो फंदे स्लिप किए हैं। दो फंदे स्लिप करने के बाद जो आपको कलर जो भी जोड़ना है, आप मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। जो भी धागा जोड़ना है उसको जोड़ लें और जोड़ने के बाद देखिए, जो मैंने यहाँ पर तीसरा फंदा है उससे डिज़ाइन डाला है। इस तरह से बनाएं और एक ही फंदे से हमें तीन फंदे बनाने हैं इस तरह। ये देखिए, इसको स्लिप कर देंगे, फिर जो फंदा हमारा नेक्स्ट है उसको स्लिप करेंगे, फिर से अगले फंदे पर हमें यही करना है। एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा निकाला, फिर धागा आगे किया, फिर एक और फंदा बनाया। एक से तीन बनाने हैं। नेक्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे। इसी तरह से हमें इस हर एक फंदे पर स्लिप करने के बाद एक फंदे पर तीन फंदे बनाने हैं। एक फंदा स्लिप किया, अगले फंदे के तीन फंदे बनाए। ये फंदा स्लिप किया, नेक्स्ट फंदे पर इस तरह से तीन फंदे बनाएंगे। एक फंदा स्लिप किया, नेक्स्ट फंदे पर इस तरह से तीन फंदे बना लेंगे। यही आपको पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। एक फंदा स्लिप किया, नेक्स्ट में ये देखिए एक धागा आगे और एक, एक बार और बनाएंगे। एक फंदे से तीन फंदे बनाएंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, अगले में तीन फंदे इस तरह से बनाएंगे।
धागा पीछे ही रहेगा। ये देखिए, स्लिप करेंगे एक फंदा और नेक्स्ट फंदे में एक फंदा, धागा आगे, फिर एक फंदा, यानी एक फंदे से तीन फंदे आप बनाएँगे। इसी तरह स्लिप करेंगे और एक फंदा बनाया, धागा आगे किया, फिर एक और फंदा बनाया। देखिए लास्ट में मेरे दो फंदे इन्हें मैं स्लिप कर लूँगी इस तरह से। ये सिलाई कंप्लीट हो गई है हमारी। रॉन्ग साइड में आ जाएँगे। देखिए रॉन्ग साइड में क्या करना है, जो फंदे हमने स्लिप किए हैं उन्हें स्लिप करेंगे। ये देखिए, और ये धागा हम पीछे करेंगे। लेफ़्ट साइड में धागा पीछे रखना है, यानी हमें ये फंदे सीधे बुनने हैं जो हमने तीन फंदे बनाए हैं। ये जो तीन फंदे हमने बनाए हैं इनको हम सीधा बुन के, ये देखिए इधर से सीधा बुनेंगे, तीन का एक बना देंगे। तीन का एक बनाने के बाद अब आप देखिए ये जो फंदा स्लिप है उसको हम स्लिप करेंगे, लेकिन धागा हमारा पीछे ही रहेगा, ये धागा हम आगे नहीं लाएँगे, धागा पीछे ही रहेगा। फिर नेक्स्ट वाले जो हमने तीन फंदे बना रखे हैं उनको तीन का एक बनाएँगे। धागा हमें पीछे ही रखना है, धागा हम लेफ़्ट साइड में नहीं लाएँगे। ये फंदा स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदों का एक बना देंगे। बीच से हमें ये फंदे लेने हैं, ध्यान दीजिएगा। ये देखिए, फिर ये वाला फंदा स्लिप करेंगे। देखिए ये हमें इस तरह से नहीं लेना है, इसको हमें इस तरह से लेंगे, तीन फंदे इस तरह, और ऐसे हम तीन का एक बना देंगे। देखिए धागा हम पीछे ही रखेंगे, धागा आगे नहीं लाएँगे। फंदा स्लिप किया और तीन का एक बना दिया। ये फंदा स्लिप किया, तीन का एक बना दिया। ये वाला फंदा स्लिप किया और तीन का एक बना दिया। ये वाला फंदा स्लिप किया और तीन का एक बना दिया। इस तरह बनाने से कुछ इस तरह का डिज़ाइन आपको बन के आएगा। ये फंदा स्लिप किया और ये देखिए ये तीन का एक बना दिया।
फंदा स्लिप किया और ये देखिए, ये होने के बाद जो हमारा ये धागा है, इसको हम इधर ले लेंगे आगे की तरफ़ लेफ़्ट में, और ये दोनों फंदे हम इस तरह से स्लिप कर लेंगे। ये हमारी सेकंड सिलाई कंप्लीट हो गई है फ्रेंड। देखिए, ये मैंने यहाँ पर ही बना दिया है, ध्यान से देखिए। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो हमारा ये बेस कलर है, यानी जो मैंने जिस कलर से पहले बनाया था वाइट से, उससे मैं पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी। फर्स्ट फंदे को भी ऐसे बुन लेंगे। इसमें हमें ये सारे फंदे इस तरह से बुन के कंप्लीट कर लेने हैं। आप चाहें तो इसे मल्टी कलर से भी बना सकते हैं। यानी ये धागा मल्टी कलर मतलब अलग अलग कलर आप, ये मेरा धागा ही मल्टी कलर है, मतलब आप किस जो आपकी बची हुई ऊन होती है तो उससे भी आप बना सकते हैं थोड़ी थोड़ी, जैसे ऊन हमारे पास बच जाती है तो आप पहले ये वाली सिलाई दूसरे कलर से बना लें, फिर ये दूसरे कलर से बना लें, फिर ये अगले, इस तरह से आप कलरफुल भी बना सकते हैं। जो हम थोड़े थोड़े हमारे धागे बचे हुए होते हैं फ्रेंड, वो भी काम में आ जाएँगे और डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। इस तरह से बच्चों के स्वेटर आप बना सकते हैं। जो थोड़ी थोड़ी ऊन हमारे पास बची होती है तो उसी से हम, और इसमें ज़्यादा ऊन नहीं लगती है, इसलिए जो थोड़े थोड़े बचे हुए होते हैं वो काम में आ जाते हैं और डिज़ाइन भी अच्छा लगता है। देखिए, मैंने यहाँ पर ये पूरी सिलाई इस कलर से बना दी है। देखिए कैसा लगा फ्रेंड आपको हमारा डिज़ाइन। देखिए, इसमें आप यहाँ पर ये प्लेन सिलाई है, चार सिलाई मैंने बनाई है, आप चाहें जितनी बना सकती हैं, दो बना लें, छः बना लें, और इसको मल्टी कलर से बनाएं तो बहुत ही सुंदर लगेगा। ये किसी दूसरे कलर से, ये किसी दूसरे से, ये किसी दूसरे, इस तरह से बहुत ही सुंदर लगने वाला है। कैसा लगा फ्रेंड आपको हमारा डिज़ाइन, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।